नमस्कार दोस्तों, एक और दिन, एक और नया वीडियो और एक और Confirmed Airdrop. पिछले कुछ दिनों में काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स मैंने आपके साथ कवर किए हैं जो अंडर द रडार है। बहुत कम लोग इनको फार्म कर रहे हैं, एक तो क्योंकि मार्केट डाउन है और दूसरा एयर ड्रॉप्स के ऊपर से लोगों का विश्वास उठ चुका है। बट यही मौका है, अगर आप कंटिन्यूड रहते हैं, अगर आप पार्टिसिपेट करते रहते हैं तो आपको डेफिनेटली यहाँ पर फ़ायदा होगा। तो लगातार अपनी लर्निंग जारी रखने के लिए चैनल को करिए सब्सक्राइब, बेल नोटिफिकेशन आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपका एक भी इंपॉर्टेंट अर्निंग वीडियो मिस ना हो। आज जिस प्रोजेक्ट के बारे में हम बात करेंगे वो है सनराइज़ लेयर। सनराइज़ एक स्पेशलाइज्ड डेटा अवेलेबिलिटी लेयर है for proof of liquidity. Testnet इनका लाइव हो चुका है और Testnet जो है अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं तो यहाँ पे कंफर्म्ड आपको एयर ड्रॉप मिलती है। ये क्लियरली यहाँ पर इन्होंने अपने एफ ए क्यूज़ में लिखा है, testnet users are eligible for wave four of the rise airdrop. तो वेव फोर क्या है, यहाँ पे अगर आप इनके इनिशियल डॉक्यूमेंट के अंदर जाएंगे जहाँ पे एयर ड्रॉप के अपडेट दिए हैं तो यहाँ पे कुछ वेव्स दी हुई हैं। वेव वन उन लोगों के लिए है जिन्होंने लिक्विडिटी प्रोवाइड करी थी, पर जून फोर्टीन को इसकी स्नैपशॉट हो चुकी है। वेव टू होगी Celestia Stakers के लिए, अगर आपने सेलेस्टिया में स्टेक किया होगा तब आप वेव टू के लिए भी एलिजिबल होंगे। इसकी भी फोर्टीन जून को स्नैपशॉट हो चुकी है। दो परसेंट यहाँ पे टोटल सप्लाई Celestia Stakers के लिए है। तीसरा जो वेव है उसका अभी तक यहाँ पे कुछ डिस्क्लोज नहीं किया है, ये अनडिस्क्लोज इकोसिस्टम के लिए रिजर्व करी गई है। और वेव फोर में आती है गैलेक्सी और इंसेंटिवाइज Testnet Participants. यहाँ पर अगर आप पार्टिसिपेट अभी करते हैं, जो भी मैं आपको स्टेप्स बताऊंगा, तो आप इस वेव फोर के लिए यहाँ पर एलिजिबल हो जाएंगे। तो गैलेक्सी के कुछ सिंपल से टास्क हैं Twitter वगैरह पे फॉलो करने वाले, वो आपको मालूम ही है। दो यहाँ पर इनकी क्वेस्ट जो है वो लाइव हो चुकी हैं, दोनों में आके आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इसके बाद आता है यहाँ पे एक्चुअल Testnet. तो Testnet के आप लिंक में जाएंगे, आपको दो वॉलेट्स अपने यहाँ पे कनेक्ट करने हैं। मैनेज वॉलेट में आप देख सकते हैं दो यहाँ पे वॉलेट्स कनेक्टेड हैं। एक तो है मेटामास्क जो आपका इथीरियम वॉलेट है वो कनेक्ट कर लेंगे, और दूसरा है यहाँ पे कॉस्मोस, केपलर या लीप वॉलेट में से कोई भी एक वॉलेट आके आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो दोनों जब वॉलेट्स आप कनेक्ट कर लेंगे उसके बाद यहाँ पर फॉसेट में जाकर फंड्स क्लेम कर सकते हैं। तो मैक्सिमम आप टेन राइज टोकन्स जो हैं Testnet के क्लेम कर सकते हैं एवरी ट्वेंटी आवर्स। तो यहाँ पे सिंपली आपको टेन एंटर करना है जो ऑलरेडी यहाँ पे पॉपुलेटेड है। इसके बाद सिंपली कर देना है सेंड रिक्वेस्ट और ये यहाँ पे आपका कंफर्म हो जाएगा। फॉसेट के अंदर आपकी रिक्वेस्ट सेंड कर दी जाएगी, टोकन्स आपके पास सेंड कर दिए जाएंगे। आपके पास Testnet के फंड्स यहाँ पर आ गए। इसके बाद आपको रेगुलर यहाँ पे Testnet वाले टास्क करने हैं। हर रोज़ आके करते रहेंगे तो उतने ही ज़्यादा आपके पॉइंट्स यहाँ पर आपके बढ़ते रहेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं यहाँ पे स्वैप में। स्वैप के अंदर आप sunrise testnet जो आपका वॉलेट है कनेक्टेड है, एसेट हम सेलेक्ट करेंगे, राइज हमारे पास है यहाँ पर, और हम इसको मूव कर देंगे किसी और एसेट में जैसे यूएसडीसी। तो एक राइज मैं यहाँ पे स्वैप करूँगा ट्रायल के लिए, इसको कर देंगे यहाँ पे स्वैप, यहाँ पे करेंगे ट्रांजैक्शन अप्रूव।
तो ये स्वैप आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। आपने ऐसे कुछ स्वैप्स कर लिए, इसके बाद आप जाएंगे यहाँ पे लिक्विडिटी पूल में। अब लिक्विडिटी पूल के अंदर किसी भी यहाँ पे पूल के अंदर जिसमें भी आपने स्वैप किया होगा उसके अंदर आके लिक्विडिटी प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ पे राइज और यूएसडीसी है, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे हम करेंगे ऐड लिक्विडिटी। अमाउंट में हम सारा यहाँ पे यूएसडीसी सिलेक्ट कर लेंगे, तो पॉइंट वन मेरे पास यूएसडीसी है, उसके कॉरस्पॉन्डिंग यहाँ पे राइज आ गया, इसको कर देंगे ऐड। यहाँ पे ट्रांजैक्शन करेंगे अप्रूव। तो लिक्विडिटी पूल हो गया, स्वैप हो गया। एक बार चलते हैं पॉइंट प्रोग्राम में, तो यहाँ पर आपके पॉइंट्स जो हैं वो अर्न होंगे। तो आप देख सकते हैं कि हर एक यहाँ पे जो टास्क आप कंप्लीट कर रहे हैं यहाँ पे चेक मार्क आ रहा है और साथ ही साथ आपको यहाँ पे पॉइंट्स भी आपके इंक्रीज़ हो रहे हैं। यहीं पे रेफरल लिंक भी है, ये आप चाहें तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। तो एक टास्क हमारे यहाँ पे रह गया डिक्रीज़ लिक्विडिटी का। एक बार फिर से चलते हैं यहाँ पे लिक्विडिटी पूल के अंदर, जो भी हमने यहाँ पे लिक्विडिटी ऐड करी है उसमें से कुछ हिस्सा हम लिक्विडिटी का यहाँ पे रिमूव कर देते हैं। तो ये हमारी लिक्विडिटी है, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे ऑप्शन आ रही है डिक्रीज़ लिक्विडिटी की, तो यहाँ पे फिफ्टी परसेंट हम ट्रायल के लिए यहाँ पे डिक्रीज़ कर देते हैं, इसको कर देंगे अप्रूव। तो ये सक्सेसफुली हमने लिक्विडिटी डिक्रीज़ कर दी है। फिर से जाएंगे यहाँ पे पॉइंट्स प्रोग्राम में, तो होपफुली हमारा ये यहाँ पर टिक हो गया। तो अब यही सारे स्टेप्स आप एवरी ट्वेंटी आवर्स बेसिकली हर रोज़ आके एक बार आके रिपीट कर सकते हैं, तो उतने ही आपके यहाँ पर पॉइंट्स जो हैं वो इंक्रीज़ होते रहेंगे। तो बस यही है अभी इनका Testnet, इसमें बस रेगुलरली एक्टिव रहिए, पॉइंट्स इंक्रीज करते रहिए। कुछ ना कुछ अगर यहाँ पे इनकी बूस्टर कैंपेन्स आती हैं तो उनमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल कोई भी बूस्टर कैंपेन जो है वो एक्टिव नहीं है, बट जब भी कोई कैंपेन लाइव होगी आप उनको भी कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेरा आज का क्विक वीडियो, उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ सेफ इन्वेस्टमेंट।